तो हेलो गाइस, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर थ्री, वन और मोर देन वन, एक या एक से ज़्यादा के बारे में। तो आप इस सेंटेंस में जैसा कि देख रहे हो, लुक एट दिस वर्ड्स पे चेयर एक वर्ड हो, वन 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 हो गया और ये मोर देन वन हो गया चेयर्स, फिर बेंच और बेंचेस। तो आप जानते हैं यहाँ पे एस और ई एस यहाँ क्यों लगा, ठीक है। तो चलो जानते हैं। यहाँ पे जैसे कि लिखा है a naming word can be one और मोर देन वन। जो नेमिंग वर्ड होते हैं वो एक या एक से ज़्यादा होते हैं। तो फिर आगे देखते हैं, when there is more than one thing we end the naming word with S और ई एस। यहाँ पे बोला जा रहा है जब एक से ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है उस जगह पर हम, उस नेमिंग वर्ड पर हम एस या ई एस लगाते हैं। जैसा कि यहाँ पे हमने लगाया एस और ई एस, ठीक है। फिर नीचे देखते हैं, we use words a, an और one before the naming word if there is only one of that thing. मतलब जब एक चीज़ हमें बताई जा रही है या दिखाई जा रही है तो उस चीज़ में हम ए, एन और वन यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जिसकी दिखा रहा है a boy, an egg, one flower, ठीक है। अब फिर यहाँ पे था नीचे नोट बताया जा रहा है, we add E S, E S, we add E S to the words ending with S, S S, S H, O, X और सी एच। हम ई एस तब यूज़ करते हैं जब कोई वर्ड एंड करता है S, S S, S H, O, X और सी एस से, ठीक है। तो अब यहाँ देखते हैं, यहाँ पे हमें बोला था एस से एंड करे, ई एस से एंड करेगा तो ई एस लगाएंगे। तो यहाँ पे बस था तो बसेस हो गया। देखो यहाँ पे एस था तो बसेस हुआ। अब यहाँ ओ भी बोला गया था हमें, तो ओ भी आया मैंगो में, तो मैंगो में मैंगोज हो गया, मैंगो ओ था यहाँ पे, देखो ये देखो ओ। अब यहाँ एस एस भी बोला है तो यहाँ एस एस भी आया और फिर उसमें ई एस लग गया हटकर, पासेस हो गया। फॉक्स, अब यहाँ एक्स भी आया जिसने बताया था हमें, तो अब यहाँ पे फॉक्सेस हो गया। बश, बुश, बुश है तो बुशेस हो जाएगा। ये देखो एस एच बोला था हमें, यहाँ पे एस एच हटकर ई एस आ गया। फिर बंच, बंचेस हो जाएगा, सी एच बोला था हमें, यहाँ सी एच हटा ई एस आ गया। आपको यहाँ पर जितने वर्ड बोले गए थे उन्हें पूरे हटाकर आपको बता दिया गया है। अब मैं नीचे चलती हूँ और यहाँ बोला जा रहा है वी कैन नॉट यूज़ एस और E S for some naming words. हम एस और ई एस का कुछ नेमिंग वर्ड के लिए इस्तेमाल नहीं करते हैं। जैसा कि मैन, मैन था, ए हट के ई आ गया, मैन हो गया। वुमेन था, ए हट के वुमेन हो गया। फिर चाइल्ड का children, foot, feet, mouse, mice, goose, geese. तो चलो अब कुछ एक्सरसाइजेस देखते हैं और बताती हूँ कि आपने अभी क्या समझा, ठीक है।
तो यहाँ पे देखो, आपको बोला जा रहा है look at the picture tick the correct naming word. यहाँ पे आपको बोला जा रहा है अभी आपने जो अभी आप पिक्चर्स देख रहे हो उस पर आप सही निशान लगाओ कि क्या सही है। तो यहाँ पे ढेर सारे बनाना थे, एक तो नहीं था तो ढेर सारे थे तो बनाना। अब यहाँ पे एक है तो इसमें क्या होगा, स्पून, ये वाला स्पून, ये वाला, ठीक है, स्पून होगा क्योंकि एक ही है। अब यहाँ दो दिख रहे हैं हमें तो शू नहीं बोला जाएगा, शूज़ बोला जाएगा क्योंकि हमने पीछे पढ़ा। तो यहाँ पे एक ही बस है, दो तो नहीं है, तो ये तो बसेज होता, तो यहाँ बस होगा। अब यहाँ पोटैटो है, देखो पोटैटो, तो यहाँ दो पोटैटो दिख रहे हैं तो पोटैटोज होगा। फिर यहाँ ढेर सारे क्रेयॉन्स दिख रहे हैं तो क्रेयॉन्स होगा। क्रेयॉन नहीं बोला जाएगा, अगर ये एक ही रहता तो क्रेयॉन बोला जाता। अब यहाँ की है तो ढेर सारी चाबियाँ हैं तो कीज होगा। पोस्ट बॉक्स एक ही है, पोस्ट बॉक्स, पोस्ट बॉक्सेस नहीं बोला जाएगा, पोस्ट बॉक्स ही बोला जाएगा। तो हम नीचे आते हैं, look at the picture, add S और E S to this naming word. अब हमें यहाँ एस और ई एस लगाना, ऊपर तो हमें लगा हुआ मिल गया था, अब नीचे हमें खुद से लगाना है। तो यहाँ पे पहला लगा दिया टाइगर्स, यहाँ तीन थे टाइगर्स हो गया। अब यहाँ पे काइट्स हो जाएगा, एस लगा देते हैं काइट्स। बॉक्स में बॉक्सेस हो जाएगा, ई एस लग जाएगा यहाँ, ठीक है, बॉक्सेस। आपको समझना पड़ेगा कि आपको ई एस का कहाँ इस्तेमाल करना है और इसका कहाँ इस्तेमाल करना है। तो यहाँ काइट्स में हम यूज़ किया और बॉक्सेस को बॉक्सेस बनाया हमने। बॉक्स तो बॉक्सेस बोला जाएगा तो ई एस का उच्चारण हो रहा है तो ई एस लगाएंगे। अब यहाँ उसी तरह हमें आगे भी करना है, बेंच है तो बेंचेस हो जाएंगे, टीचर्स यहाँ टीचर्स हो जाएंगे, मैंगोज, कार्स, एंड्स, ठीक है। इस तरीके से मैंने सारे को भर दिया। अब नीचे चलते हैं, तो अब यहाँ बोला जा रहा है look at the picture, complete the word with S और ई एस। अब यहाँ आपको फिर से एस और ई का, ई एस का यूज़ करना है। तो यहाँ पे वन सॉक्स दिया हुआ था, वन सॉक्स, ब्लू सॉक्स, दो हो गए तो सॉक्स हो गए। अब यहाँ पे a bird, five birds, birds, S लगाया मैंने, ठीक है, बर्ड्स। अब इधर चलते हैं तो हमें मिलता है वन फॉक्स, फोर फॉक्सेस होगा, foxes, four foxes, one hand, two, two hands, hands हो जाएगा, एस लगेगा। One tomato, red tomatoes, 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 ठीक है, ये हो जाएगा टमाटोज, टोज, टोज, टमाटोज, टोज का उच्चारण हो रहा तो यस, ठीक है। One bag, three bags, B A G S, S लगाया मैंने यहाँ, ठीक है। तो हमने यहाँ पूरा कर लिया। अब नीचे और एक एक्सरसाइज दी गई है, Add S और E S to the word in the brackets to complete this sentence. अब यहाँ पे हमें बोला जा रहा है एस और ई एस लगा के यहाँ पे ब्रैकेट्स कंप्लीट करो। तो the farmer grows potatoes in winter, potato. There are many child, यहाँ पे ऑप्शन दिया गया child playing in the park. तो हमने यहाँ पीछे पढ़ा कि चाइल्ड में होता है चिल्ड्रन, यहाँ एस और ई एस हम नहीं लगाते, यहाँ चाइल्ड में होता है चिल्ड्रन। तो अब हम यहाँ भरेंगे चिल्ड्रन, ठीक है। अब ऑरेंज है, देखो the trees in the orchard are full of oranges, O R A N G E S, oranges. In summer the wild goose दिया गया है, wild dash fly to cold countries. तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा, यहाँ पे दिया गया था पीछे गीज, ई एस नहीं लगता है तो गीज बना देंगे हम इसे, G E E S E geese, ठीक है। फिर there were dash and dash at the fruit shop, plums and peaches, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे है mother keeps the chocolate biscuit in the glass jar, ठीक है, तो जार दिया है तो जार्स हो जाएगा, chocolate jars, jar, jar, jars लिख देते, ठीक है, जार्स। ये हो गया हमारा पूरा चैप्टर कंप्लीट। तो अब हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे ही और शी के बारे में। तो अभी हम क्लास वन के तीन चैप्टर्स डिस्कस कर चुके हैं, आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो जाकर देखिए। फिर नेक्स्ट पार्ट में हम फोर्थ चैप्टर डिस्कस करेंगे। Okay, bye bye, thanks for watching. आज हमने इन चीज़ों के बारे में पूरा एक्सरसाइज डिस्कस किया और इसके बारे में पढ़ा। Bye bye.